नमस्कार, उत्तराखंड के खास बुलेटिन में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ शिपन शर्मा। तो चलिए शुरुआत करते हैं बुलेटिन की। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने यमुनोत्री विधानसभा क्षेत्र स्थित नगर पालिका बड़कोट में आयोजित लाभार्थी सम्मान सम्मेलन में शिरकत की, जहां पर सी एम धामी ने केंद्र और राज्य सरकार द्वारा संचालित विभिन्न योजनाओं के लाभार्थियों से संवाद किया। बता दें कि इससे पूर्व मुख्य बाजार में भाजपा कार्यकर्ताओं ने मुख्यमंत्री के रोड शो में भारी संख्या में जनसैलाब उमड़ा और वहीं पर उनका फूल मालाओं की वर्षा कर कर भव्य स्वागत किया। कार्यक्रम के दौरान सी एम धामी ने पी एम आवास योजना, पी एम विश्वकर्मा योजना, उज्ज्वला योजना समेत कई योजनाओं के लाभार्थियों को सम्मानित भी किया।
गंगा मैया की।
मैं पूनम ग्राम कुआं से हूँ, मशरूम उत्पादक काम करती हूँ। दो साल से समूह में जुड़ी हूँ और स्वयं सहायता समूह से हमें काफ़ी लाभ मिला है, जिससे आर एफ, सी एफ और सी सी एल के माध्यम से हम अपने बिजनेस को आगे बढ़ा रहे हैं।
अच्छा, आज।
आज ये कार्यक्रम हुआ, इसको लेके क्या कहना है?
इससे कहना ये कार्यक्रम है कि इसमें लखपति दीदी योजना कार्यक्रम चलाया जा रहा है, जिसके माध्यम से हमें आज पुरस्कारित भी किया गया था। समारोह मुख्यमंत्री के माध्यम से हमें
उत्तराखंड सरकार दंगाइयों से निपटने के लिए सख्त कानून लेकर आई है। बता दें कि सोमवार को राज्य कैबिनेट की बैठक में सरकार ने उत्तराखंड लोक और निजी संपत्ति क्षति वसूली अधिनियम को मंजूरी दी, जिसके मुताबिक दंगे के दौरान नुकसान पहुंचाने वाले आरोपियों से नुकसान की भरपाई की जाएगी। वहीं पर अब मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी का कहना है कि देश का सबसे सख्त कानून है जिसे मंजूरी दे दी गई है।
इंडस्ट्रियल एनवायरनमेंट के लिए।
हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी और माननीय।
देखिए, हमने बहुत सोच विचार के पहले हम नकल का कानून लेकर आए, नकल अध्यादेश लेकर आए, उसमें हमने बड़ा अध्ययन किया था। उसी प्रकार से पिछले समय में कुछ घटनाएं हुई हैं और उपद्रव हुआ है। हमारा प्रदेश बहुत शांत प्रदेश है, ये देवभूमि है। यहाँ पर इस प्रकार की तोड़फोड़, इस प्रकार का उपद्रव, निजी और सरकारी संपत्तियों को क्षति पहुंचाना, इसका कोई स्थान नहीं है। इसलिए हम अध्यादेश लाकर संपत्ति को नुकसान पहुंचाने वालों का, उपद्रव करने वालों के लिए कानून में कठोर कार्रवाई हो, उनके लिए कोई रास्ता न बचे, इसलिए हमने ये कानून लाए हैं जिसमें हमने कठोर सजा का प्रावधान है, उनकी संपत्ति जब्त करने का अधिकार है, उनसे पूरी वसूली का अधिकार है और जो भी इसमें लिप्त पाया जाएगा प्रथम दृष्टया आठ लाख तक का जो है उसके ऊपर सीधे जुर्माना किया जाएगा, सीधे उनसे वसूली की जाएगी। अन्य जो चीज़ें हैं वो जो प्राधिकरण उसमें निर्धारित करेंगे, उसका आकलन करेंगे, उसके आधार पर उनसे वसूली की जाएगी, जिससे कि इसके पीछे हेतु है कि उत्तराखंड राज्य में किसी भी प्रकार से इस प्रकार की घटनाएं न हों।
लक्सर के हुसैनपुर गांव में राज्यसभा सांसद नरेश बंसल के पहुंचने पर कार्यकर्ताओं ने उनका भव्य स्वागत किया। इस दौरान भाजपा के कई क्षेत्रीय नेता भी मौजूद थे। बता दें कि नरेश बंसल ने मौजूद लोगों के सामने भाजपा की उपलब्धियां गिनवाई। साथ ही कहा कि भाजपा एक ऐसी पार्टी है जो देश के हर वर्ग का विकास कर रही है। भाजपा में हर वर्ग को अपना अधिकार मिल रहा है। हर कोई भाजपा सरकार में अपने आप को सुरक्षित महसूस कर रहा है। बताते चले, उनका कहना है कि भाजपा ने महिलाओं के लिए कई ऐसी योजनाएं चलाई हैं जिनसे कि महिलाओं को सम्मान मिल रहा है। उन्होंने लोगों से अपील की है कि इस बार भाजपा को चार सौ से ज्यादा सीट दिलाकर विजयी बनाया जाए।
जैसी कुप्रथा से जूझना पड़ता था। जनता पार्टी तो पहले ही बूथ को मजबूत करने में लगी रहती है। पन्ना प्रमुख तक की हमने व्यवस्था की है। एक बूथ में हमारे तीस चालीस तो पन्ना प्रमुख होते हैं, तो सबको हम मजबूत करते हैं। सबके मजबूत करने के लिए और जनता तक उपलब्धियां पहुंचे, जनता की जानकारी में जाए, इसके लिए छोटे छोटे कार्यक्रम होते हैं। मेरे जानकारी में नहीं है, किसी ने कहा था कि बिजली के बिल माफ करेंगे, मैं मालूम करूंगा, अगर कुछ है तो किस स्तर पर है कार्रवाई। अगर किसी ने कहा है जिम्मेदार आदमी ने तो उस पर कार्रवाई होनी चाहिए। पार्टी केवल चुनाव के लिए काम नहीं करती। भारतीय जनता पार्टी तीन सौ पैंसठ दिन ग्राम के हमारे बूथ के अध्यक्ष से लेकर के राष्ट्रीय अध्यक्ष तक और ग्राम प्रधान सरपंच से लेकर के प्रधानमंत्री तक तीन सौ पैंसठ दिन जनता के लिए काम करते हैं, जनता की सेवा में काम करते हैं। कोई चुनावी पार्टी नहीं है हम, इसलिए हम हर समय केवल चुनावी लुभावने नारे लगा करके हम बीच में नहीं आते हैं। हम जो कर सकते हैं वो करते हैं, उसका विश्वास करा कर देते हैं और जनता हम पर विश्वास करती है।
महाशिवरात्रि के मौके पर लाखों शिव भक्त गंगा जल लाने के लिए हरिद्वार से जनपद उधम सिंह नगर वापसी में सबसे पहले उत्तर प्रदेश उत्तराखंड राज्य की सीमा से होकर कांवड़ यात्री जसपुर में भूतपुरी से प्रवेश करते हैं। ऐसे में उधम सिंह नगर पुलिस पूरी तरीके से अलर्ट है। स्वयं काशीपुर पुलिस अधीक्षक अभय सिंह जगह जगह पर यातायात व्यवस्था का निरीक्षण कर आवश्यक दिशा निर्देश दे रहे हैं। उन्होंने बताया कि ये यात्रा सफल हो उसके लिए जनपद में अलग अलग जगहों पर एस ओ पी तैनात किए गए हैं, वहीं पर पुरानी बरसों जो कि सफल व्यवस्था रही है उसी का अनुपालन किया जा रहा है।
देखिए, महाशिवरात्रि पर्व की जो कांवड़ यात्रा है आज से लगभग अपने वृद्धि पे है और जो भोले हैं हमारे, जो शिव भक्त हैं, आज गंगा जल लेकर के और जनपद की सीमा में अधिकांश संख्या में प्रवेश किए हैं। चूँकि हमारी तैयारियां पहले से थी और महत्वपूर्ण ये है यातायात व्यवस्था, जिससे कि सुचारू रूप से चलती रहे, किसी भोले को कोई दिक्कत ना हो, किसी स्थानीय व्यक्ति को कोई दिक्कत ना हो, दुर्घटनाओं को रोका जा सके और जो भी हमारे शिव भक्त हैं <clears throat> वो सकुशल अपने घरों को जाएं। इसी संदर्भ में चूंकि हमारे वहाँ जो कांवड़ यात्री है जसपुर के भूतपुरी से प्रवेश करते हैं जनपद में और पुलवट्टा होकर के लास्ट पॉइंट हमारा है जहाँ से कि वो बरेली की सीमा में प्रवेश करते हैं। तो जनपद के अलग अलग जगहों पर जो एस ओ पी है, जो पुराने वर्षों में सफल व्यवस्था रही है, उसी का अनुपालन किया गया है। और आप देखेंगे कि दो मेजर चेंज है इसमें हमारा। ये जसपुर कट है जहाँ हम लोग खड़े हैं और यहाँ से हम रॉन्ग साइड चलाते हैं टोल प्लाजा तक, जिससे कि यहाँ पे क्रॉसिंग ना हो, क्योंकि मीडियम क्रॉसिंग पे जो हरिद्वार की तरफ से गाड़ियाँ आती हैं उनकी स्पीड अपेक्षाकृत ज़्यादा रहती है, तो दुर्घटना की संभावना यहाँ बनती है रात के समय में। और एक दूसरा हमने चेंजिंग की है जो हमारा महाराणा प्रताप चौक पे है। महाराणा प्रताप चौक से चूंकि आर ओ बी का निर्माण हो रहा है, वो सीधे नहीं जा पाते हैं और रेलवे क्रॉस करना वहाँ पे कहीं ना कहीं जोखिम भरा है, लिहाजा हम उनको रॉन्ग साइड से डाल करके रामलीला ग्राउंड में और रामलीला ग्राउंड से फिर हम बैक साइड से गेट नंबर चार से निकाल के और पटेल नगर से होकर के ले जाते हैं। बाकी सभी मार्ग जो है हमारे वो परंपरागत मार्ग है जहाँ से कांवड़ यात्री जाते हैं। चूँकि लोग बरसों से जा रहे हैं, उनको सारी रूट व्यवस्था पता है कहाँ से क्या है। पुलिस का मुख्य काम कांवड़ यात्रा के दौरान ट्रैफिक को अच्छे से मैनेज करना और यात्री को, जो भी हमारे कांवड़ यात्री उनको फैसिलिटेट करना। होपफुली हम इसमें सफल होंगे और सभी की जो कांवड़ यात्रा है उसको सकुशल महादेव की।
उत्तराखंड से और जुड़ी खबरें आप तक साझा करेंगे, लेकिन यहाँ पर रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए। स्वागत है आप सबका इस छोटी सी ब्रेक के बाद। मैं शिपवन शर्मा आपके साथ। तो चलिए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। मिनी स्विट्जरलैंड कहे जाने वाले चोपता में भारी बर्फबारी के कारण राजमार्ग अवरुद्ध हो गया, जिस कारण की बर्फ में पंद्रह से बीस पर्यटक फंस गए। इसके साथ ही राजमार्ग पर एक विशालकाय पेड़ भी आ गिरा, जिसे हटाने के लिए एस डी आर एफ और डी डी आर एफ की टीम को काफी मेहनत करनी पड़ी। बता दें कि बुधवार को ऊखीमठ चोपता गोपेश्वर मंडल राजमार्ग के चोपता में भारी बर्फबारी होने के साथ ही एक पेड़ भी आ गिरा और सूचना के बाद एस डी आर एफ की टीम निरीक्षक करण सिंह और जिला आपदा प्रबंधन अधिकारी नंदन सिंह रजवार आवश्यक रेस्क्यू उपकरणों के साथ तत्काल घटनास्थल पर पहुंचे और घटनास्थल पर पहुंचकर टीम द्वारा तीव्र कार्रवाई करते हुए सभी पंद्रह से बीस पर्यटकों तक पहुंच बनाई गई और सभी को सुरक्षित बर्फ क्षेत्र से बाहर निकालकर उसे मार्ग में गिरे पेड़ को भी रेस्क्यू उपकरण की मदद से काटकर मार्ग को सुचारू किया गया।
हम लोग मेरठ से हैं और कुछ भाई हमारे जो हैं गुड़गांव से हैं, हरियाणा से हैं।
तो आप लोग कब से फंसे यहाँ पे?
हम यहाँ पिछले तीन दिन से फंसे हुए हैं क्योंकि का, काफ़ी बर्फबारी हो गई। देखने तो बर्फबारी आए थे हम, लेकिन इतनी बर्फबारी की उम्मीद हमें नहीं थी इतनी हैवी हो जाएगी, इसलिए हम लोग और हमारी गाड़ियाँ काफ़ी लोग यहाँ पे फंसे हुए हैं तीन दिन से।
तो आपके यहाँ पर रहने रोने की व्यवस्था है?
रहने की व्यवस्था है हमारे पास, वहाँ पे होटल्स हैं, वो व्यवस्था है, वहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, खाने वाने की भी कोई इशू नहीं है।
तो यहाँ पर क्या कार्रवाई की जा रही है अभी प्रशासन द्वारा?
कार्रवाई कार्रवाई बस ये है कि प्रशासन पिछले दो दिन से लगातार कार्यरत है, एस डी आर एफ है और B D R F, D D R F और जिला प्रशासन, आपदा आपदा प्रबंधन सभी लोग हैं मौजूद, यहाँ कर रहे हैं मदद। अब मशीन आई है, देखो कि उम्मीद है कि कल तक या आज शाम तक निकल जाएं हम लोग।
वन्य जीवों को बचाने की समाज सेवी की अब पहल, अब दो लेन की जगह रामनगर के मोहान तक एलिवेटेड पुल बनाया जाएगा ताकि वन जीव की सुरक्षा हो सके। बता दें कि इसके लिए सर्वे कर प्रस्ताव भेजा जाएगा। रामनगर से मोहान तक एलिवेटेड पुल बनाने की कवायद अब तेज हो चुकी है। एलिवेटेड पुल बनाने से वन्यजीव वाहनों की चपेट में आने से बचेंगे, साथ ही उनका वास स्थल भी सुरक्षित हो जाएगा। समाज सेवी हरीश चंद्र सत्ती की पहल पर कॉर्बेट टाइगर रिजर्व और रामनगर वन प्रभाग के अधिकारी एन एच के साथ मिलकर सर्वे कर रहे हैं। बता दें कि एन एच के अधिकारी जल्द ही सर्वे कर प्रस्ताव को केंद्र सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय को भेजेंगे, जहां से स्वीकृति मिलने के बाद निर्माण कार्य शुरू होगा।
ये मामला यह है साहब, काशीपुर बुआखाल एन एच तीन सौ नौ पर रामनगर से मोहान तक लगातार मानव वन्य जीव संघर्ष एवं धनगढ़ी नाले पर बरसात में प्रतिवर्ष से बढ़ती घटनाओं से व्यथित होकर अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस में मैंने मैंने माननीय प्रधानमंत्री जी को रामनगर से मोहान तक एलिवेटेड पुल निर्माण के लिए ज्ञापन भेजा था। पी एम ओ द्वारा चीफ सेक्रेटरी उत्तराखंड शासन को एन एच खंड एवं कॉर्बेट टाइगर रिजर्व से संयुक्त प्रस्ताव तैयार कराने हेतु निर्देशित किया गया था। वर्तमान में बाईस किलोमीटर एलिवेटेड वर्तमान में बाईस किलोमीटर एलिवेटेड पुल बनाने के लिए कार्यवाही गतिमान है और केंद्र सरकार द्वारा इसके लिए इसकी सर्वे के लिए बावन लाख रुपए अवमुक्त कर दिए गए हैं। एलिवेटेड पुल बनने से मानव वन्यजीव संघर्ष में कमी आएगी, वन्यजीवों के वास स्थल एवं कॉरिडोर सुरक्षित रहेंगे, आवागमन वाहनों का आवागमन सुरक्षित रहेगा, देश प्रदेश की जनता सुरक्षित रहेगी और पर्यटक सुरक्षित रहेंगे। मैं इसके माननीय जी मैं इसके लिए माननीय प्रधानमंत्री जी का आभार व्यक्त करता हूँ।
N H three zero nine जो यहाँ से रामनगर से रानीखेत तक भी जाता है, उसको और लगभग मरचूला तक का डबल लेनिंग का प्रपोजल आया हुआ है। तो लास्ट दो हफ्ते पहले इसका एक जॉइंट सर्वे भी हुआ था एन एच ए आई के साथ और फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के साथ।
तो इसमें हमने यही प्रपोज किया था कि अगर यहाँ पे डबल लेनिंग होगा तब wild life act wild life का ध्यान रखते हुए यहाँ पे एलिवेटेड कॉरिडोर करना बहुत ज़रूरी होगा। और एन एच ए आई का अपना पॉलिसी भी है और एन टी सी ए का भी पॉलिसी है कि कहीं भी अगर वाइल्ड लाइफ कॉरिडोर में अगर हाईवे बना रहे हैं या डबल लेनिंग कर रहे हैं, वहाँ पे एलिवेटेड कॉरिडोर पे ही बनना पड़ेगा। तो हमने भी जॉइंट सर्वे में यही राय दिया है। अभी देखा जाएगा कि ये जब प्रस्ताव बनेगा तो।
उधम सिंह नगर जिले के खटीमा तराई पूर्वी उपवन प्रभाग की सीमा से लगे हुए सीमांत ग्रामीण क्षेत्रों में बढ़ते हुए मानव वन्यजीव संघर्ष के मामलों को रोकने और साथ ही साथ जंगली हाथियों के झुंडों द्वारा ग्रामीणों की फसल को पहुंचाए जा रहे नुकसान को रोकने के लिए वन विभाग अब मधुमक्खियों की सहायता ले रहा है। तराई पूर्वी उपवन प्रभाग की प्रभागीय अधिकारी संचिता वर्मा ने जानकारी दी है।
समय पर काफी जगह मानव वन्यजीव संघर्ष की सूचनाएं मिलती रहती हैं।
उन्होंने जानकारी देते हुए बताया है कि वन विभाग द्वारा वन क्षेत्र से लगे सीमांत ग्रामीण आबादी क्षेत्रों को सुरक्षित रखने हेतु प्राकृतिक सुरक्षा ढाल के तौर पर बी हाइव फेंसिंग का उपयोग किया जाना शुरू कर दिया गया है, जिसके अंतर्गत सीमांत क्षेत्रों में की गई तार बाड़ की खंभों पर मधुमक्खियों के छत्ते स्थापित किए जाते हैं और इस योजना के अंतर्गत विभाग के द्वारा अंजनिया और नौगावानाथ ग्रामीण क्षेत्र से लगी वन सीमा पर बी हाइव फेंसिंग की गई है।
अतः आपसे विनम्र निवेदन है कि बनाए रखें। आज्ञा से वन क्षेत्राधिकारी
पूरी जे सी बी से फ्रंट लगाने को भी हो जाएगा। ब्लर क्यों कर?
हो गए हैं, जिस कारण।
वन्यजीव संघर्ष की घटनाएं हमारे क्षेत्र की ओर को इस बीच थोड़ा ज़्यादा हो गई हैं, तो उनको रोकने के लिए और उनका बढ़िया तरीके से निदान करने के लिए हम विभिन्न प्रयास कर रहे हैं। तो उसमें से एक बीहाइव फेंसिंग भी एक इसी प्रकार का हमारा इनोवेटिव प्रयास है कि हम जो हमारे गांव हैं वन क्षेत्रों से लगे लगे वहाँ पर हम बीहाइव फेंसिंग लगाकर एक अल्टरनेट एक स्वरोजगार का ग्रामवासियों को माध्यम भी उपलब्ध करा सकें और साथ साथ हाथियों के आने से जो भी फसल इत्यादि का नुकसान या जो भी जनहानि होती है उससे हम बच पाएँ। साथ साथ हम मानव वन्य जीव संघर्ष को रोकने के लिए हमारे जो वन क्षेत्र हैं तो उनमें लगातार मुनादी।
तो चलिए उत्तराखंड के इस खास बुलेटिन में इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, आप जुड़े रहिए Gulistan News के साथ।